स्वागत है आप सभी का Learn and Fun पे बच्चों। तो बहुत टाइम हो गया है हमें केमिस्ट्री के हम लोग लेक्चर्स जो हैं वो कर रहे हैं, मतलब कि अभी हमने लास्ट लेक्चर निपटाया सरफेस केमिस्ट्री, उसके बाद हम लोगों ने किया केमिकल काइनेटिक्स। और सरफेस केमिस्ट्री एक बहुत बड़ा चैप्टर था जिसकी वजह से उसको हम वन शॉट में नहीं कर पाए, लेकिन केमिकल काइनेटिक्स को हम लोगों ने वन शॉट में किया। ऐसे ही D and F block element जो कि वैसे तो काफ़ी बड़ा चैप्टर था, लेकिन इसमें से लगभग 50% पार्ट जो है वो सीबीएसई ने डिलीट कर दिया इस टर्म में, यानी कि जो K M N O four, K two C R two O seven है उसकी प्रॉपर्टीज़ हटा दी हैं। एफ ब्लॉक एलिमेंट की जो बेसिक प्रॉपर्टीज़ थी वो आ, मतलब जो थी ही बहुत कम, वो भी हटा दी हैं। तो बचता है सिर्फ डी। तो अब इस अब इस चैप्टर का नाम मेरे हिसाब से डी ब्लॉक एलिमेंट हो जाना चाहिए, लेकिन ठीक है, चैप्टर का नाम है D and F block elements और इसको आज हम करने वाले हैं वन शॉट में। सबसे पहले एक बार यहाँ पे याद करेंगे कि यार डी ब्लॉक एलिमेंट्स होते क्या हैं। अगर आपको याद हो तो हमारी पीरियोडिक टेबल में जो हमारी मॉडर्न पीरियोडिक टेबल होती है उसके अंदर ये पहले दो ग्रुप जिसको हम लोग एस ब्लॉक कहते हैं, फिर इसके बाद ये छह ग्रुप जिनको हम लोग पी ब्लॉक कहते हैं, और फिर ये आते हैं हमारे पास डी ब्लॉक। नीचे बैठे होते हैं टेबल के बाहर एफ ब्लॉक, लेकिन फिलहाल हमारा फोकस क्या है, डी ब्लॉक। तो ये डी ब्लॉक एलिमेंट्स के बारे में हम लोग आज पढ़ाई यहाँ पे करने वाले हैं। आप सबने एस ब्लॉक एलिमेंट्स के बारे में 11th में पढ़ाई कर ली है। पी ब्लॉक में जो थर्टीन और फोर्टीन ग्रुप है वो आपने 11th में पढ़ा था, लेकिन 15, 16, 17, 18 आप लोगों ने 12th में पढ़ा। कमाल की बात सुनिए अगर आप, तो इस साल जो हमारा CBSE का जो नया सेशन है, जो बच्चे अभी 12th में गए हैं, आपको शायद पता हो पी ब्लॉक चैप्टर पूरा ही काट दिया है, मतलब पूरा का पूरा चैप्टर ही काट दिया है पी ब्लॉक। पिछली बार तो कुछ कुछ चीज़ें काटी थी ना, इस बार जो नया सिलेबस आया है पूरा का पूरा चैप्टर ही पी ब्लॉक जो है वो काट दिया गया है। चलिए D and F block elements का आज वन शॉट हम लोग स्टार्ट करते हैं। चलिए चैप्टर कहीं ना कहीं आपको इंटरेस्टिंग भी लगेगा, आ, कहीं ना कहीं हो सकता है एक आध जगह आपको ये बोरिंग सा लगे, क्योंकि ये चैप्टर में रिएक्शन वाइज चैप्टर बहुत कम है, बहुत कम पढ़ना है, रिएक्शन वाइज ना के बराबर पढ़ना है। लेकिन हाँ, इसमें जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो वाला हिस्सा काफ़ी इंटरेस्टिंग रहेगा। लेकिन उससे पहले, सबसे पहले तो डी एन एफ ब्लॉक में हमारा सबसे पहला सवाल उठता है कि जो डी ब्लॉक एलिमेंट्स हैं वो क्या होते हैं। यानी D and F block elements में सबसे पहले हम यहाँ पे बात करने वाले हैं डी ब्लॉक एलिमेंट्स के बारे में कि डी ब्लॉक एलिमेंट्स क्या होते हैं। तो हमने अगेन 11th क्लास में स्ट्रक्चर ऑफ एटम में या पीरियोडिक क्लासिफिकेशन में पढ़ा था कि इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करके हम कैसे किसी एलिमेंट के ब्लॉक को पता लगा सकते हैं। अगर किसी की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करते करते लास्ट इलेक्ट्रॉन एस में गिरता था तो उसको एस ब्लॉक का एलिमेंट कह देते थे। लास्ट इलेक्ट्रॉन पी में एंटर करता था तो पी ब्लॉक एलिमेंट, और ऐसे लास्ट इलेक्ट्रॉन जब डी में गिरता था तो उसको डी ब्लॉक एलिमेंट कहते थे, अगर आपको याद हो, ऐसे एफ ब्लॉक। तो यहाँ पे those elements in which valence electrons enter into n minus one d orbital are called d block elements. N minus one क्यों कहते हैं अगर आपको याद हो तो one s two, two s two, two p six, three s two, three p six, four s two, आपको शायद याद हो थ्री डी टेन, यानी हम फोर्थ शेल में जा चुके होते हैं लेकिन फिर थ्री डी में वापस आते हैं। आपको याद हो इसे पेनल्टीमेट शेल कहते हैं, 11th क्लास में पढ़ा था। तो हम फोर्थ शेल में जा चुके हैं, फिर से वापस आते हैं एक शेल कम में इलेक्ट्रॉन भरने के लिए अफबाउ प्रिंसिपल जी के हिसाब से। तो फोर एस में हम पहुंच चुके थे लेकिन फिर भी इलेक्ट्रॉन हम भरने वापस थ्री डी में आए, तो फिर इसको हम पेनल्टीमेट शेल बोलते थे। इसलिए यहाँ पे लिखा हुआ है एन माइनस वन, यानी अगर आपका लास्ट शेल यानी कि एन फोर है तो इलेक्ट्रॉन आपने थ्री डी में भरा। अगर ऐसे ही फाइव एस है तो इलेक्ट्रॉन आप फोर डी में भरते हो, ऐसे अगर सिक्स एस है तो फाइव डी में भरते हो, मतलब एक कम में भरते हो। इसलिए यहाँ पे लिखा हुआ है एन माइनस वन डी। तो अगर एक इलेक्ट्रॉन एन माइनस वन डी में एंटर होता है, अगर एक इलेक्ट्रॉन एन माइनस वन डी में जाता है तो फिर उसको हम बोलते हैं डी ब्लॉक एलिमेंट। इनकी जो जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है, वैसे तो हम जब भर रहे होते हैं तो एन एस पहले लिखते हैं, लेकिन नंबर वाइज एन एस को बाद में भी लिख सकते हैं। अब यहाँ पे आपको बड़ी हैरानी होगी शायद जान के कि यार देखो कॉन्फ़िगरेशन का मतलब क्या है। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे हम स्कैंडियम ले लेते हैं, ऐसा करते हैं, ठीक है। मान लो हम यहाँ पे बात कर लेते हैं किसी भी एक डी ब्लॉक एलिमेंट की, लेट से स्कैंडियम है, निकल है, कोबाल्ट है, मैंगनीज है, आयरन है, कोई भी एक ले लेते हैं। लेट से ले लेते हैं यहाँ पे स्कैंडियम। अब स्कैंडियम का एटॉमिक नंबर होता है 21, उस हिसाब से कॉन्फ़िगरेशन हो गई one s two, two s two, two p six, three s two, three p six, four s two और थ्री डी वन। अब अफबाउ प्रिंसिपल जी के हिसाब से फोर एस के बाद थ्री डी में भरना है, और जब तक फोर एस भर नहीं जाता थ्री डी में जाएंगे नहीं। तो यार इसकी कॉन्फ़िगरेशन ऐसे नहीं होनी चाहिए थी, N S two N minus one D एक से लेके दस। यार ये आगे पीछे लिखा है वो तो छोड़ दो ना, वो तो हम कॉन्फ़िगरेशन करते वक्त ऐसे लिखते हैं, और जब लिखते हैं उसको तो हम उसको एन को पीछे भी लिख सकते हैं बिकॉज नंबर वाइज वो बड़ा है। लेकिन वो वाली बात नहीं हो रही है अभी, बात ये हो रही है कि यार जब तक हम एस में दो इलेक्ट्रॉन भर नहीं देंगे हम डी में जा नहीं सकते। तो यहाँ एन एस वन टू क्यों लिखा हुआ है, यहाँ पर तो एन एस टू लिखा होना चाहिए, कॉन्फ़िगरेशन तो एन एस टू होनी चाहिए। तो आंसर आपको याद करना होगा, कुछ एक्सेप्शनल केसेस होते थे, जैसे कि आपको याद हो क्रोमियम, अगर आपको याद हो क्रोमियम, तो क्रोमियम का atomic number which is 24, तो उसमें one s two, two s two, two p six, three s two, three p six, four s two और थ्री डी फोर होनी चाहिए अकॉर्डिंग टू अफबाउ प्रिंसिपल। लेकिन याद करेंगे कि इसका एक इलेक्ट्रॉन फोर एस से थ्री डी में कूद जाया करता था ताकि वो डी को हाफ फिल्ड कॉन्फ़िगरेशन दे सके, और अगर इलेक्ट्रॉन डी में कूद जाता था तो इसकी configuration one s two, two s two, two p six, three s two, three p six, four s one, three d five हो जाती थी। इसका मतलब ये है कि एक्चुअली इलेक्ट्रॉन जो है वो four s two, three d four में होता है, लेकिन वो एक्साइट हो जाता है उसको हाफ फील्ड बनाने के लिए और four s one, three d five हो जाता है। इसलिए इसकी कॉन्फ़िगरेशन के अंदर एन एस टू नहीं लिखा हुआ, एन एस वन या टू लिखा हुआ है, बिकॉज कभी कभार ऐसा भी हो सकता है कि एन एस वन हो और फिर आप डी में चले गए, जैसे कि मैंने आपको क्रोमियम का एग्जाम्पल दिया, ऐसे कॉपर वगैरह भी इसके एग्जाम्पल में आते हैं। चलिए, ये तो समझ में आया कि डी ब्लॉक एलिमेंट्स क्या है जिनका लास्ट इलेक्ट्रॉन डी में गिरेगा। लेकिन अब सवाल आता है ट्रांजिशन एलिमेंट्स क्या होते हैं। वैसे तो हमने 11th में पढ़ा था कि डी ब्लॉक एलिमेंट्स को ही हम ट्रांजिशन एलिमेंट्स भी कहते हैं, जो कि सही भी है, लेकिन ट्रांजिशन एलिमेंट्स की डेफिनेशन अलग है। ट्रांजिशन एलिमेंट्स की दो डेफिनेशन है। पहली डेफिनेशन क्या है? पहली डेफिनेशन है a transition element is defined as the element which have incomplete filled d orbital either in its ground state or in common oxidation state. अब इसका मतलब क्या है? वो कह रहे हैं कि डी ब्लॉक एलिमेंट हमारे लिए वो था जिसका लास्ट इलेक्ट्रॉन डी में गिरा, लेकिन ट्रांजिशन की डेफिनेशन ये कुछ और दे रहे हैं। ट्रांजिशन की डेफिनेशन ये दे रहे हैं कि ऐसे एलिमेंट्स जिनका इलेक्ट्रॉन जब हम कॉन्फ़िगरेशन करें तो जो डी ऑर्बिटल है, लास्ट वाला डी जिसको एन माइनस वन डी कहते हैं, वो इनकम्प्लीट हो, या तो ग्राउंड स्टेट में, ग्राउंड मतलब जैसे नॉर्मली उसकी कॉन्फ़िगरेशन करते हैं वैसे, या तो ग्राउंड स्टेट में उसका जो डी है वो इनकम्प्लीट हो, या फिर स्टेबल एक्साइटेड स्टेट हो या Oxidation State हो, उसमें वो इनकम्प्लीट हो। मैं आपको समझाता हूं एग्जाम्पल के तौर पे, जैसे कि हमारे पास मैग्नीज है, 25 पे आता है, इसकी कॉन्फ़िगरेशन करोगे तो फोर, ऑब्वियसली बात है आगे आएगा आर्गन, लेकिन four s two three d five आ जाएगी। अब इसका जो डी है आप देख सकते हैं ये इनकम्प्लीट है, इनकम्प्लीटली फिल्ड है ये, बोलो ये जो कि यहाँ बोल, बोला भी गया कि इनकम्प्लीटली फिल्ड होना चाहिए। तो इसका मतलब है ये एक ट्रांजिशन एलिमेंट हो गया, है ना भाई। ये एक कौन सा एलिमेंट हो गया, ट्रांजिशन एलिमेंट हो गया। जैसे कि कोई और ले लेते हैं, आयरन 26 पे आता है, तो अगेन 4s2 3d6, तो अगेन ये इनकम्प्लीटली फिल्ड हो गया। तो भाई डी ब्लॉक एलिमेंट्स वो थे जिनका लास्ट इलेक्ट्रॉन डी में गिरे, लेकिन ट्रांजिशन एलिमेंट्स वो हैं जिनका जो डी है वो इनकम्प्लीट होगा। या तो बात हो रही है यहाँ स्टेबल Oxidation State में, या फिर बात हो रही है या ग्राउंड स्टेट में। अब एक सवाल, जैसे कि जिंक की अगर हम लोग बात करें, अब जिंक जो है जिसका एटॉमिक नंबर हमारे पास 30 रहता है, उसके लिए अगर मैं यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन करता हूँ तो कॉन्फ़िगरेशन आ जाएगी 4s2 3d10, और ये कंप्लीटली फिल्ड डी ऑर्बिटल है। यस और नो भाई, इसमें जो डी ऑर्बिटल है वो पूरा भरा हुआ है, आप चेक कर सकते हैं। अब इस हिसाब से तो ये ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं लग रहा क्योंकि इसका डी जो है पूरा भरा हुआ है, लेकिन हमें ट्रांजिशन एलिमेंट को दो मौके देने हैं। पहला, नॉर्मल ग्राउंड स्टेट पे इसकी कॉन्फ़िगरेशन कर दो, हमने कर दी। दूसरा मौका देना है आपको कि आपको इसको स्टेबल Oxidation State पे भी तो चेक करना है। अब जिंक की हम सब जानते हैं स्टेबल Oxidation State क्या होती है, प्लस टू। अब अगर मैं जिंक से प्लस टू कॉन्फ़िगरेशन शो करवाता हूं तो इलेक्ट्रॉन कहां से निकल जाएगा, एस से, और हो जाएगा four S zero three D ten. और अभी भी अगर आप चेक करें तो ये कंप्लीटली फिल्ड है। इसका मतलब क्या ऐसा कह सकते हैं कि जो जिंक है वो डी ब्लॉक का एलिमेंट तो है, लेकिन वो ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं है। और ये सवाल एग्जाम में काफ़ी बार पूछा गया है कि ऐसे भी पूछ लेते हैं कि D block element is not a true transition element, ये एक ट्रू ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं है। या ऐसे भी पूछ लेते हैं कि जिंक जो है वो एक ट्रांजिशन एलिमेंट क्यों नहीं है। ये ऐसे भी पूछ लेते हैं कि भैया फर्स्ट वाली जो सीरीज है उसमें बताओ कौन ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं, तो आंसर है जिंक। जिंक डी ब्लॉक का तो है, इसका डी, इसका लास्ट इलेक्ट्रॉन डी में ही गिर रहा है, लेकिन ये कौन नहीं है बच्चों, ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं है। ट्रांजिशन एलिमेंट क्यों नहीं है, क्योंकि जो इसका डी ऑर्बिटल है वो इनकम्प्लीट नहीं है। ग्राउंड स्टेट पे भी चेक कर लिया और स्टेबल Oxidation State पे भी चेक कर लिया। तो ऐसे ही सवाल अगला भी आ रहा है कि जिंक, कैडमियम और मरकरी, जिंक के नीचे ही आता है कैडमियम, कैडमियम के नीचे आता है मरकरी, सब के लिए सेम बात है।
कि इनका जो लास्ट डी है, जैसे इसका है थ्री डी, इसका है फोर डी, इसका है फाइव डी, ये सारे के सारे भरे हुए हैं स्टेबल Oxidation State पे भी और ग्राउंड स्टेट पे भी, इसीलिए ये डी ब्लॉक के लोग तो हैं लेकिन ये ट्रांजिशन एलिमेंट्स नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। और बच्चों अब हमारी मेन पढ़ाई यहाँ पे शुरू होती है और वो है कि ट्रांजिशन एलिमेंट्स की फिजिकल प्रॉपर्टीज और थोड़ी थोड़ी बीच बीच में केमिकल प्रॉपर्टीज आएंगी। चैप्टर बहुत छोटा है, कुछ कुल मिला के नौ दस केमिकल प्रॉपर्टीज, ओ सॉरी नौ दस प्रॉपर्टीज पढ़नी है केमिकल फिजिकल मिला के चैप्टर हमारा खत्म हो जाएगा। सबसे पहले एंथैल्पी ऑफ एटमाइजेशन या फिर मेल्टिंग पॉइंट। अब बच्चों मेल्टिंग पॉइंट अलग अलग फैक्टर्स पर डिपेंड करता है, बट अभी हम ट्रांजिशन एलिमेंट्स जो कि मेटल्स हैं उनके ऊपर बात कर रहे हैं। हम सब ने पढ़ा है 11th क्लास में, जितने ज़्यादा आपके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होंगे उतना ज़्यादा आपका स्ट्रॉन्ग मेटालिक बॉन्ड होगा। अगर आपको नहीं पता है तो कहीं पे लिख लीजिएगा कि जो मेटालिक बॉन्ड होता है उसकी जो स्ट्रेंथ होती है, स्ट्रेंथ उसकी जो ताकत होती है बच्चों, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन से। जितने ज़्यादा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स उसके पास होंगे, जितने ज़्यादा उसके पास फ्री इलेक्ट्रॉन्स होंगे, उतने ज़्यादा याद करो वॉइड में रख पाएगा और मेटालिक बॉन्ड स्ट्रांग होगा। अब डी ब्लॉक के जो एलिमेंट्स हैं इनकी अगर बात करें तो ये ये जो मेल्टिंग पॉइंट है या एंथैल्पी ऑफ एटमाइजेशन है, बेसिकली वो मेटालिक बॉन्ड की स्ट्रेंथ पे ही तो डिपेंड करता है ना, क्योंकि ये मेटल है, जितना मेटालिक बॉन्ड स्ट्रांग होगा उतनी उनकी उनकी एंथैल्पी ऑफ एटमाइजेशन या फिर मेल्टिंग पॉइंट जो कि एक ही बात होती है बढ़ेगा। अब ये किस पर डिपेंड करता है, तो आंसर है नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन पे। More is the stronger inter atomic attraction और metallic bonding, higher is the enthalpy of atomization, और इनके केस में ऐसा है। तो आप ऐसा कह सकते हो कि इन डी ब्लॉक हमारे पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स बहुत ज़्यादा है, जिसकी वजह से आप ऐसा कह सकते हो कि मेटालिक बॉन्ड जो है उसकी जो स्ट्रेंथ है, उसकी जो ताकत है वो भी बहुत ज़्यादा है, और मेटालिक बॉन्ड की स्ट्रेंथ ताकत होने की वजह से इसका मेल्टिंग पॉइंट या एंथैल्पी ऑफ एटमाइजेशन भी बहुत ज़्यादा है। अगेन एक्सेप्शनल केसेस हैं। अब आप देखो ना, ये लोगों की हमने बात की, इनका डी ऑर्बिटल पूरा भरा हुआ है, तो इनके पास क्या नहीं है, इनके पास अनपेड इलेक्ट्रॉन्स ही नहीं है, और अगर इनके पास अनपेड इलेक्ट्रॉन नहीं है तो फिर इनका मेटालिक बॉन्ड बहुत वीक होगा। और सबको पता है कि मरकरी का तो इतना वीक है कि वो लिक्विड है, और कैडमियम और जिंक भी बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं है, सॉफ्ट है। जैसे बाकी सब मेटल्स हैं इनके ग्रुप के, इनके पीरियड के, वो काफ़ी हार्ड है, लेकिन मरकरी तो आप सब जानते हैं लिक्विड है। मतलब आप सबको ये तो पता था कि मरकरी लिक्विड है तो शायद, लेकिन कारण आज पता चला कि भाई इसके पास कोई अनपेड इलेक्ट्रॉन नहीं होते, ये एक ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं होता, जिसकी वजह से इसका मेटालिक बॉन्ड बहुत वीक हो जाता है। चलिए ठीक है जी, इसके बाद वही सवाल आ गया जो मैंने बताया, थ्री डी सीरीज में जिंक का लोएस्ट एंथैल्पी ऑफ एटमाइजेशन, यानी कि lowest enthalpy of atomization, enthalpy of atomization का मतलब मेल्टिंग पॉइंट ही है। लोएस्ट एंथैल्पी ऑफ एटमाइजेशन क्यों होता है? क्योंकि इसके पास कोई अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं होता है। ठीक है जी, चलिए अगला सवाल, थ्री डी सीरीज में क्रोमियम का सबसे ज्यादा एंथैल्पी ऑफ एटमाइजेशन क्यों है? उल्टा सवाल आ गया, पीछे पूछा कि थ्री डी सीरीज, अच्छा I hope you know three D series, हम लोगों ने 11th में बात की है, जो डी ब्लॉक होते हैं उनकी थ्री फोर सीरीज होती है ना, अगर नहीं पता तो यहाँ पे लिख देता हूँ। पीरियड की अगर बात करें तो हमारा fourth period, fifth period, sixth period और सेवन्थ पीरियड, इनसे हमारे डी ब्लॉक शुरू होते हैं। तो ये फोर्थ पीरियड में होती है थ्री डी सीरीज, क्योंकि अगर हम फोर्थ पीरियड में होंगे तो इलेक्ट्रॉन थ्री डी में भर रहे होंगे। जो, तो जो पहली सीरीज होती है स्कैंडियम से लेके जिंक तक वाली, उसको थ्री डी सीरीज बोलते हैं। ये हमने स्ट्रक्चर पीरियोडिक क्लासिफिकेशन 11th में बात की हुई है। फिफ्थ जो पीरियड होता है उसमें फोर डी सीरीज हो जाती है, सिक्स्थ में फाइव डी और ऐसे यहाँ पे सिक्स डी सीरीज के हिसाब से हमारा चलता है। तो अभी वो कह रहे हैं कि जो थ्री डी सीरीज है, जिनके एलिमेंट्स के नंबर भी आपको याद रखने हैं और नाम भी, क्योंकि इनके ऊपर क्वेश्चन आते हैं और एटॉमिक नंबर वैसे तो एग्जाम में गिवन आता है, बट कभी कभार ऐसा होता है कि वो नहीं भी देते हैं, तो आपको आ, इनको याद कर लेना है। बट वो कह रहे हैं कि थ्री डी सीरीज में क्रोमियम की एंथैल्पी ऑफ एटमाइजेशन सबसे ज़्यादा क्यों होती है। अब आप याद करो, अभी थोड़ी देर पहले हमने क्रोमियम की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की थी यहाँ कहीं, कि नहीं? मेरे हिसाब से तो की थी। कहाँ गया क्रोमियम? नहीं की? हाँ की है। अब क्रोमियम की इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अगर आप देखो तो four S one three D five I, तो डी में आप पता मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन्स अनपेयर्ड हो सकते हैं? आंसर है पांच। डी में मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन्स पांच हैं जो अनपेयर्ड हो सकते हैं और इसके पास वो हैं। और एस में मैक्सिमम एक इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड हो सकता है जो कि अगेन इसके पास है। तो ऐसा कह दें कि क्रोमियम के पास maximum number of electrons unpaired हैं जो कि छह हैं, इससे ज्यादा किसी के पास भी नहीं हो सकते। और यही कारण है कि क्रोमियम का मेल्टिंग पॉइंट या enthalpy of atomization three D series में सबसे ज्यादा होती है बच्चों, है ना, सबसे ज्यादा होती है। डन है। चलिए अगली प्रॉपर्टी आ रही है Atomic and Ionic Size. अब अगेन क्या एक्सपेक्टेशंस होती हैं? एक्सपेक्टेशन होती है कि भैया इनका साइज जो होगा, जैसे एस ब्लॉक है, हम लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो साइज डिक्रीज होता है। अब एस ब्लॉक का के मुकाबले इनका साइज छोटा होगा, जो कि है भी, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन हम सब ये एक्सपेक्ट करते हैं कि ऊपर से नीचे आने पे साइज बढ़ेगा। यहाँ पे साइज लगभग लगभग ऊपर से नीचे आने पे कांस्टेंट रहता है बच्चों।
कमाल की बात यह है कि आप जब थ्री डी सीरीज से फोर डी में आते हो, फोर डी से फाइव डी में आते हो और फाइव डी से सिक्स डी में आते हो, तो हमारी एक्सपेक्टेशन ये होती है कि साइज बढ़ेगा, लेकिन यहाँ पे साइज अप्रॉक्सीमेटली कांस्टेंट रहता है। अब ऐसा क्यों है भाई? यार ऊपर से नीचे आने पे तो साइज बढ़ना चाहिए था क्योंकि नंबर ऑफ शेल्स बढ़ते हैं, लेकिन यहाँ पे साइज लगभग कांस्टेंट रहता है और कारण है लेंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन कह लीजिए, या आप इसे कह लीजिए bad shielding effect of D and F block elements. आप सब जानते हैं कि डी ब्लॉक एलिमेंट्स में डी ब्लॉक के अंदर तो हम इलेक्ट्रॉन्स भरते ही हैं, लेकिन साथ ही साथ नीचे जाते जाते जाएंगे तो एफ ब्लॉक एलिमेंट्स में भी इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे। जैसे फोर्थ से एफ ब्लॉक, यानी कि खासकर आप कह सकते हैं यहाँ से सिक्स डी से और फाइव डी से और सिक्स डी से एफ ब्लॉक एलिमेंट्स भी आना शुरू हो जाते हैं। एफ ब्लॉक एलिमेंट से मेरा कहने का मतलब यहाँ पे है एफ में भी इलेक्ट्रॉन्स एंटर करना शुरू कर जाते हैं और एफ के इलेक्ट्रॉन्स बैड शील्डर्स होते हैं। डी और एफ के दोनों के ही बैड शील्डर्स, पुअर शील्डर्स होते हैं और ये ढंग से शील्डिंग नहीं कर पाते हैं 11th क्लास, और शील्डिंग नहीं कर पाएंगे तो इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बढ़ जाता है, जिसकी वजह से साइज छोटा, मतलब न्यूक्लियर चार्ज उतना ही रहता है लेकिन उसकी इफेक्टिवनेस बढ़ जाती है क्योंकि शील्डिंग इफेक्ट नहीं हो रहा, तो आउटर मोस्ट शेल और न्यूक्लियस के बीच में अट्रैक्शन जो है वो बढ़ जाता है। अट्रैक्शन बढ़ने की वजह से साइज में कॉन्ट्रैक्शन आता है, साइज छोटा हो जाता है। तो write a note on lanthanoid contraction, the phenomena of cumulative decrease in the atomic size, क्योंकि हमने फोर एफ में इलेक्ट्रॉन्स भर दिए फाइव डी से पहले, जो कि पुअर शील्डर होते हैं, इसे लेंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन कहते हैं, क्योंकि ये लेंथेनियम के बाद शुरू होता है। लेंथेनियम पीरियोडिक टेबल में आप चेक करें, लेंथेनियम के बाद से शुरू हो रहा है, क्योंकि उसके बाद से हमने इलेक्ट्रॉन एफ में भरना शुरू किए, इसलिए इसका नाम लेंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन होता है for five D series and for six D series it is known as octanoid contraction. It's all same thing. ठीक है, अब साइज में कॉन्ट्रैक्शन आने की वजह से क्या क्या प्रॉब्लम्स हो जाती हैं, या और प्रॉब्लम तो नहीं कहेंगे, कई जगहों पे वो प्रॉब्लम है, कई जगहों पे वो फायदा भी है। जैसे अभी हम पढ़ेंगे, ये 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 साइज कांस्टेंट रहने का बहुत बड़ा फायदा ये है कि हम डी ब्लॉक से लार्ज नंबर ऑफ एलॉयज बना सकते हैं। बट अभी फिलहाल हम कॉन्सिक्वेंसेस की बात कर रहे हैं। तो बच्चों अगर हम बात करें जिरकोनियम की, सॉरी ये जिरकोनियम है, जिरकोनियम की और हॉफनियम की, तो इनकी प्रॉपर्टीज सेम हो जाती हैं। ऑल्दो ये अलग अलग पीरियड के मेंबर हैं, लेकिन जिनकी प्रॉपर्टीज अलग होनी चाहिए थी, लेकिन देखो साइज लगभग लगभग बराबर होने की वजह से इनकी फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज सेम हो जाती हैं। अब इसी कारण फोर डी और फाइव डी में भी ऐसा ही होता है कि फोर डी और फाइव डी वालों की केमिकल प्रॉपर्टीज तो मैच होती ही थी, फिजिकल भी मैच होने लग जाते हैं क्योंकि इनका साइज लगभग बराबर हो जाता है और साइज पे बहुत सारे फिजिकल प्रॉपर्टीज डिपेंड करती हैं। और इसी वजह से इनकी फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज मैच होने लग जाती हैं और एज अ रिजल्ट इनको सेपरेट करना बच्चों मुश्किल हो जाता है। यार देखो, दो चीज़ों को एक दूसरे से सेपरेट उसकी प्रॉपर्टी के हिसाब से किया जाता है। लोहा मिट्टी में ऐड हो गया, कैसे सेपरेट करोगे? चुंबक से कर लोगे। नमक के अंदर मिट्टी ऐड हो गई, पानी में डाल दोगे नमक घुल जाएगा, मिट्टी नहीं घुलेगी, छान लोगे। कहने का अल्टीमेटली मतलब ये है कि हम इनको अगर सेपरेट करना चाह रहे हैं तो हमारे पास कोई केमिकल प्रॉपर्टीज में डिफरेंसेस होने चाहिए, जो कि होते भी हैं। लेकिन इन लोगों में फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज इतनी सिमिलर हो गई हैं कि इनको सेपरेट करना अब बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गया है, इनको सेपरेट करना डिफिकल्ट हो गया है। ऐसा नहीं है इनको सेपरेट नहीं किया जा सकता। अगर आपको शायद याद हो 11th क्लास, तो हमने यहाँ पे एक आयन एक्सचेंज मेथड पढ़ा था। ये आपको यहाँ पे वैसे नहीं पढ़ना है, नॉलेज के लिए बता रहा हूँ। इनको सेपरेट करने के लिए आयन एक्सचेंज मेथड का इस्तेमाल करना पड़ता है। इनकी रिएक्टिविटी के अलग रिएक्टिव एलिमेंट्स को, आयंस को लाना पड़ता है, वो अभी आप छोड़ दो। लेकिन इनको, इनकी फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज लगभग सिमिलर होने की वजह से इनको सेपरेट करना थोड़ा सा मुश्किल बच्चों हो जाता है। इसके बाद the decrease in metallic radius compete with increase in density. अब ऊपर से नीचे आएंगे, देखो ना आप कॉमन सेंस लगाओ, ऊपर से नीचे आने पे साइज जो है वो या तो कम हो रहा है या फिर लगभग लगभग क्या रह रहा है, कांस्टेंट। लेकिन ऊपर से नीचे आने पे मास तो बढ़ रहा है ना, ऊपर से नीचे आने पे मास तो बढ़ रहा है ना। अब डेंसिटी का फॉर्मूला होता है मास बाय वॉल्यूम, तो ऊपर से नीचे आने पे मेरे बच्चों मास जो है वो तो बढ़ रहा है, लेकिन वॉल्यूम लगभग लगभग क्या है, कांस्टेंट, जिस वजह से डेंसिटी जो है वो भी बढ़ने लग जाती है। सॉरी यार, सॉरी, अब मैं इस वीडियो में कट लगवाऊं, मेहनत बड़े इग्नोर कर देना प्लीज़। हाँ, ओहो, मैं ये कह रहा था बच्चों कि डेंसिटी जो है वो, अच्छा एक बात और है यार, मैंने ना कहीं किसी फैक्ट में पढ़ा था, मुझे नहीं पता ये सही है कि नहीं, क्योंकि मैं इतनी बायोलॉजी जानता नहीं हूँ 11th 12th के बाद की। मुझे बताना कमेंट सेक्शन पे, ऐसा होता है क्या कि जब हम छींक मार रहे होते हैं यानी कि स्नीज कर रहे होते हैं तो उस वक्त हमारा दिल की धड़कन रुक जाती है, हैं? तभी कहते हैं गॉड ब्लेस यू कि यार तुम, तुम काइंड ऑफ कहते हैं कहीं लोग छींक मारते हैं उनका दिल की धड़कन में <laughs> मुझे नहीं पता कितनी, इसके ऊपर आप गूगल वूगल करना, मेरे को टाइम मिलेगा मैं भी करूंगा और हम इसके ऊपर बात करेंगे कभी, पर बताना ये सच है कि नहीं, ठीक है। चलो कमेंट सेक्शन पे अगर आपको इसके बारे में पता हो तो। फिलहाल डेंसिटी का फॉर्मूला होता है बच्चों मास अपॉन में वॉल्यूम। अब अगर मास बढ़ रहा है लेकिन वॉल्यूम कांस्टेंट है तो ऑब्वियस सी बात है जो डेंसिटी है बच्चों वो बढ़ने लग जाएगी, है ना। इसीलिए ये, और ये अब आप कहोगे सर ये कॉन्सिक्वेंस कैसे हुआ? अरे यार डेंसिटी बढ़ना है कि अपने फायदे भी और अपने नुकसान भी, जैसे मैंने आपको बताया कि यार इनकी फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टी सेम होने के फायदे भी हैं। फायदे ये हैं कि एलॉय बनते हैं, नुकसान ये है कि भैया इनको सेपरेट नहीं कर पाते अगर एक बार मिक्स हो गए तो। ऐसे डेंसिटी बढ़ने के फायदे भी हैं और अपने नुकसान भी हैं, ठीक है ना। चलिए अभी हमने यहाँ पे कॉन्सिक्वेंसेस की बात की है, एडवांटेज या डिसएडवांटेज के ऊपर हमारा फोकस नहीं है। चलिए ठीक है, अगली प्रॉपर्टी पे आते हैं which is third and it is बहुत ही सिंपल प्रॉपर्टी है, वो मैग्नेटिक प्रॉपर्टी। हम सब जानते हैं कि कौन मैग्नेटिक होता है, जिसके पास बहुत सारे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। और शायद आपको पता हो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन 11th क्लास में भी पढ़ा है अगेन, और 12th में सॉलिड में भी पढ़ा है, और वह है मैग्नेटिक मोमेंट। तो मैग्नेटिक मोमेंट निकालते कैसे हैं याद करेंगे, फॉर्मूला होता था इसका बच्चों n ब्रैकेट में n प्लस टू का अंडर रूट, और यहाँ पे n क्या होता है बच्चों, नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स, यानी जिसके पास जितने ज्यादा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं मैग्नेट से वो उतना ज्यादा पैरामैग्नेटिक बिहेवियर या अट्रैक्शन शो करता है। अब जितने ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स आपके पास होंगे आप उतने ज्यादा मैग्नेटिक मोमेंट रखोगे, बिकॉज एन क्या है, ज्यादा इलेक्ट्रॉन, मतलब कौन से वाले इलेक्ट्रॉन्स की मैं बात कर रहा हूं, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स की। अब जैसे कि अभी बात की थी क्रोमियम के पास छह इलेक्ट्रॉन्स अनपेयर्ड होते हैं, आयरन के पास चार इलेक्ट्रॉन्स अनपेयर्ड होते हैं, है ना, मैंगनीज के पास पांच इलेक्ट्रॉन्स अनपेयर्ड। तो जितने ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स आपके पास अनपेयर्ड होंगे, ये फॉर्मूला कह रहा है उतना ज्यादा आपका मैग्नेटिक मोमेंट होगा, और मैग्नेटिक मोमेंट जितना ज्यादा होगा आप उतना ज्यादा मैग्नेट की तरफ अट्रैक्शन यानी कि पैरामैग्नेटिज्म प्रॉपर्टी शो करेंगे। मैग्नेटिक मोमेंट की एसआई यूनिट याद होगा, बोर मैग्नेटॉन होती है, और एन यहाँ पर नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होता है। तो क्या लिखा हुआ है, there are only two types of magnetic behaviour, जिसको हम पैरा या डाया बोलते थे बच्चों, याद हो तो। अब magnetic moment is determined by the number of unpaired electrons and it is calculated by spin only formula which is this, है ना। और अगर हम यहाँ पे लिख दें कि अगला पॉइंट थोड़ा सा ऐड करके कि D block elements are generally paramagnetic because contain क्या बच्चों, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स। इन सबके पास क्या होते हैं, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, और अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होने की वजह से ये मैग्नेट से क्या होते हैं, अट्रैक्ट और पैरामैग्नेटिक बिहेवियर देते हैं। अब जल्दी से बताओ थ्री डी सीरीज में ऐसा कौन है जो पैरामैग्नेटिक बिहेवियर नहीं दिखाता है, जल्दी से बता दो। थ्री डी सीरीज में ऐसा कौन है जो पैरामैग्नेटिक बिहेवियर नहीं दिखाता है?
आंसर है बिल्कुल ठीक कह रहे हो जिंक, क्योंकि अभी बात की जिंक के पास डी पूरा भरा हुआ होता है, उस चाहे वो स्टेबल Oxidation State की बात कर ले या ग्राउंड स्टेट की, जिसकी वजह से वो पैरामैग्नेटिक बिहेवियर नहीं दिखा पाएगा। लेकिन इसलिए मैंने यहाँ जनरल लिखा है, लेकिन ज़्यादातर के पास नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, इसकी वजह से वो मैग्नेटिक बिहेवियर दिखाते हैं और मैग्नेटिक प्रॉपर्टी शो करते हैं। ठीक है जी, तो ये वाली बात हो गई मैग्नेटिक प्रॉपर्टी। सवाल आ गया एक छोटा सा सवाल, कह रहा है बच्चों कि calculate spin only magnetic moment which is normal magnetic moment. एक आयन का m प्लस टू का जिसका एटॉमिक नंबर है 27। अब 27 के हिसाब से अगर कॉन्फ़िगरेशन करते हैं तो one s two, two s two, two p six, three s two, three p six, four s two और थ्री डी क्या आ जाएगा सेवन। अब अगर हम प्लस टू की बात करें तो दो इलेक्ट्रॉन निकाल लिए गए हैं, तो one s two, two s two same आएगा, लेकिन दो इलेक्ट्रॉन कहाँ से निकलेंगे, लास्ट से जो कि एस है, तो ये आ जाएगा फोर एस जीरो और थ्री डी सेवन। अब थ्री डी सेवन का मतलब क्या हो गया कि डी में सात इलेक्ट्रॉन भरने हैं बच्चों। डी में ऑर्बिटल कितने होते हैं, पाँच, एक दो तीन चार और पाँच। इस हिसाब से एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स अनपेयर्ड आ गए, तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स आ गए तीन। अब अगर मैं यहाँ से मैग्नेटिक मोमेंट निकालता हूँ जिसका फॉर्मूला है n ब्रैकेट में n प्लस टू, तो हमारे पास n की वैल्यू क्या आ चुकी है बच्चों, थ्री आ चुकी है। तो n की वैल्यू अगर थ्री आ गई तो three plus three plus two five आ गया, फिफ्टीन आ गया बच्चों। तो under root fifteen Bohr magneton is the value which is three point कुछ, थ्री पॉइंट नाइन कुछ जो भी आ गया। लेकिन रूट फिफ्टीन यानी कि रूट फिफ्टीन बोर मैग्नेटॉन कैसे निकाला, पहले कॉन्फ़िगरेशन की, फिर देखा आपके पास कितने इलेक्ट्रॉन्स अनपेयर्ड है, जितने भी इलेक्ट्रॉन्स अनपेयर्ड हैं उससे हमने इस फॉर्मूले में वैल्यू पुट करके आंसर आ गया under root fifteen Bohr magneton. Done है। चलिए अगला आ रहा है बच्चों Formation of Coloured Ions. पहली प्रॉपर्टी क्या पढ़ी हम लोगों ने, इनके एंथैल्पी ऑफ एटमाइजेशन काफ़ी ज़्यादा होती है। दूसरी प्रॉपर्टी क्या पढ़ी हम लोगों ने कि ये आ, चौथी पे आ गया ना, तो दूसरी क्या पढ़ी थी हमने, मैग्नेटिक बिहेवियर तो शायद तीसरी थी। दूसरी हम लोगों ने पढ़ी थी कि क्या पढ़ी थी, भूल भी गया मैं तो। पहली तो पढ़ी बच्चों हमने कि ये आ, सब एंथैल्पी ऑफ एटमाइजेशन बहुत स्ट्रांग है, पैरामैग्नेटिक हमने तीसरी पढ़ी। दूसरी प्रॉपर्टी क्या पढ़ी थी, भूल भी गया मैं, size, atomic size, atomic size के बारे में बात की थी। ठीक है ठीक है ठीक है। चलिए अब हम फोर्थ प्रॉपर्टी पे आते हैं, वो है Formation of Coloured Ions. बहुत सिंपल सी बात है, डी ब्लॉक एलिमेंट्स या कोई भी एलिमेंट अक्सर आपको पता होगा कलर क्यों रिलीज करता है या आयंस कलर कैसे बनाता है। तो शायद आपको पता हो, या हमने एटम चैप्टर में भी थोड़ी बहुत बात की है कि अगर एक इलेक्ट्रॉन बामर सीरीज का है, जब वो इलेक्ट्रॉन एक्साइट होता है तो वो एनर्जी एब्जॉर्ब करता है। अब डी में क्या होता है, डी में एक खास बात ये है, अगर आपने कोऑर्डिनेट कंपाउंड चैप्टर पढ़ लिया है तो आप ये और अच्छे से जान पाओगे, नहीं तो डी ब्लॉक में खास बात ये बात है कि इनके डी के से ही डी में इलेक्ट्रॉन कूदते रहते हैं। बाकी सब में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन एस से पी में जा रहे हैं, पी से एस में आ रहे हैं, लेकिन यहाँ पे एक अच्छी बात यह है कि इलेक्ट्रॉन डी से डी में ही कूद जाता है। अगर आपने, फिर से बोलूँगा, कोऑर्डिनेट कंपाउंड में क्रिस्टल फील्ड थ्योरी पढ़ ली है तो आपने शायद ये वर्ड सुने होंगे टी टू जी और ई जी। तो टी टू जी से ई जी, ई जी से टी टू जी, यानी कि डी में ही इलेक्ट्रॉन कूदते रहते हैं। कारण है, जब हम कोऑर्डिनेट कंपाउंड्स पढ़ेंगे तब बात कर लेंगे, लेकिन डी से ही इलेक्ट्रॉन डी में कूदते रहते हैं, which is known as D D transition. अब होता क्या है, जब एक इलेक्ट्रॉन हायर एनर्जी लेवल पे जाता है तो वो एनर्जी को एब्जॉर्ब करता है, और जनरली क्या होता है डी ब्लॉक के केस में, वो जो एनर्जी एब्जॉर्ब करता है वो विजिबल रेंज में होती है। जब ये एनर्जी एब्जॉर्ब करता है तो वो विजिबल रेंज में होती है। अब आप सब जानते हैं जब एक इलेक्ट्रॉन एनर्जी एब्जॉर्ब करके हायर एनर्जी लेवल पे जाता है तो फिर वो एनर्जी जब रिलीज करता है तो वो उतनी ही एनर्जी रिलीज करता है जितनी उसने एब्जॉर्ब की थी। अब मान लो कोई एनर्जी एब्जॉर्ब करके गया लोअर से हायर एनर्जी पे, डी से डी में ही, तो उसने एनर्जी उतनी एब्जॉर्ब की जितनी विजिबल रेंज की होती है। अब जब वापस से डी एक्साइट होगा और जब वापस से नीचे आएगा तो वो कितनी एनर्जी रिलीज करेगा, अगेन उतनी एनर्जी रिलीज करेगा, और फिर एज अ रिजल्ट वो विजिबल रेज की फॉर्म में रिलीज करेगा और अलग अलग कलर देगा। बट अल्टीमेटली इन सब में होना क्या चाहिए, पहली बात आपके पास डी ऑर्बिटल इनकम्प्लीट होना चाहिए, जो कि ट्रांजिशन एलिमेंट की डेफिनेशन ही है। और दूसरा आपके पास ऑब्वियस बात अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होने चाहिए, जो कि इनमें सबके पास हैं लगभग एक आध को छोड़ के, जिसकी वजह से कलर्ड आयंस बनाते हैं। तो when an electron from lower energy d orbital is excited to higher energy d orbital, मैंने बताया इलेक्ट्रॉन डी से डी में कूद सकता है, the energy of excitation corresponds to the frequency of light absorbed, है ना, कौन सी लाइट उसने एब्जॉर्ब किया उसके। When these electrons falls back to lower energy, it emits radiation in visible spectrum. मैं यहाँ पे ब्रैकेट में लिख दूं जनरली, ऐसा हमेशा नहीं होता है बट जनरली ये रिलीज करते हैं in the form of light. और एक क्वेश्चन आया था कि जिंक के जो सॉल्ट्स होते हैं वो अक्सर वाइट क्यों होते हैं, क्योंकि एक एनसीईआरटी का ही सवाल है शायद, या एग्जाम में तो ये मैंने दो चार बार देखा है कि जिंक के सॉल्ट्स जैसे कॉपर का ब्लू है या बाकी सबके आयरन का ग्रीन होते हैं, सबके सॉल्ट का कोई ना कोई कलर है, लेकिन जिंक के सॉल्ट्स का अक्सर जो कलर है वो कह रहे हैं व्हाइट क्यों होता है? क्योंकि जिंक का जो डी है वो कंप्लीटली फिल्ड होता है, और कंप्लीटली फिल्ड का मतलब यहाँ पे यह है कि उसका इलेक्ट्रॉन डी डी ट्रांजिशन नहीं कर पाता, और अगर वो डी डी ट्रांजिशन नहीं कर पाएगा तो वो कलर रिलीज नहीं कर पाएगा। डन है बच्चों? तो ये हुआ Formation of Coloured Ions, यानी कि फोर्थ प्रॉपर्टी हमारी। चलिए इसके बाद आती है हमारी fifth property which is formation of complexes. अब ये फॉर्मेशन ऑफ कॉम्प्लेक्सेस से हमारा यहाँ पे क्या कहने का मतलब है, देखो कॉम्प्लेक्सेस क्या होते हैं, ये आप लोगों को अगेन कोऑर्डिनेट कंपाउंड में तो पता लगता ही है, लेकिन कॉम्प्लेक्सेस वो होते हैं जो बनते हैं अक्सर लुईस एसिड और लुईस बेस को जोड़ के। अक्सर जो लुईस एसिड और लुईस बेस को जोड़ के बनते हैं उन्हें हम बोलते हैं कॉम्प्लेक्सेस। लुईस बेस कौन होते हैं? जो इलेक्ट्रॉन रिच होते हैं। और लुईस एसिड कौन होते हैं? जो बच्चों इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होते हैं, मतलब जिनमें इलेक्ट्रॉन्स की कमी होती है उन्हें हम लुईस एसिड कहते हैं, और जिनमें इलेक्ट्रॉन थोड़े ज़्यादा होते हैं उन्हें हम लुईस बेस कह देते हैं। ठीक है ना। अब इनके जुड़ने से कॉम्प्लेक्स बनते हैं। कॉम्प्लेक्स मतलब कोऑर्डिनेट कंपाउंड्स बनते हैं, अभी इतना कह सकते हैं, बाकी कोऑर्डिनेट कंपाउंड में हम ज़्यादा बात करेंगे। आसान भाषा में कहें, जिनके पास डी ऑर्बिटल इनकम्प्लीट है, जिनका साइज बहुत छोटा है, जिन जिनके पास जो इलेक्ट्रॉन की जिनके पास कमी है, क्योंकि इनका डी इनकम्प्लीट है, इनके पास इलेक्ट्रॉन्स की कमी है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, वो लोग बहुत इजीली कॉम्प्लेक्स फॉर्म करते हैं। तो complex compounds are those in which metal atom जो है वो अपने आसपास बाइंड कर लेता है एनायंस को या फिर न्यूट्रल मॉलिक्यूल्स को बाय कोऑर्डिनेट कंपाउंड्स, है ना। अब ये ये ट्रांजिशन एलिमेंट कॉम्प्लेक्सेस बनाते क्यों हैं? पहला, इनका साइज बहुत छोटा है जिसकी वजह से ये और ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट करेक्टर देते हैं। दूसरा, इनका आयनिक चार्ज बहुत ज़्यादा होता है जिसकी वजह से चार्ज बढ़ेगा तो ये इलेक्ट्रॉन रिच स्पीशीज को अपनी तरफ आसानी से खींचेंगे। इलेक्ट्रॉन रिच मतलब एन एच थ्री, जैसे इसके पास लोन पेयर है, तो ये अगर इनके ऊपर हाई चार्ज होगा, जैसे आपको पता है आयरन के ऊपर प्लस थ्री, मैंगनीज के ऊपर प्लस फाइव, प्लस सेवन तक हो सकता है, जिसकी वजह से ये अपने तरफ इलेक्ट्रॉन रिच स्पीशीज को खींच सकते हैं। एंड अगेन डी ऑर्बिटल खाली होता है इनके पास, जिससे कि ये लिगेंड से, अगर आपको शायद ये वर्ड पता हो लिगेंड्स, जो कि कोऑर्डिनेट कंपाउंड्स का वर्ड है, तो ये लिगेंड से बहुत आसानी से इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट कर लेते हैं। अगर आपको ये समझ में नहीं आया तो इसका मतलब है हो सकता है कहीं ना कहीं कोऑर्डिनेट कंपाउंड्स आपको नहीं आता है, वरना ये सारी बातें आपको समझ में आ रही होंगी कि भाई लिगेंड आता है, इलेक्ट्रॉन का पेयर देता है सेंट्रल मेटल एटम को जो कि इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होता है, वो सारी बातें। तो इनके पास क्या क्या करेक्टर है जिसकी वजह से ये कॉम्प्लेक्स बना देते हैं? Small size, high ionic character और डी ऑर्बिटल की क्या होना, अवेलेबिलिटी होना। तो ये बहुत सिंपल फॉर्म में यहाँ पे भाषा में लिखा गया है ताकि आपको समझ में आए। अक्सर बच्चों क्या होता है, जब मैं ऑफलाइन में पढ़ाता हूँ तो मुझे बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि इस चैप्टर के जो नोट्स हैं वो काफ़ी ईजी भाषा में लिखे गए हैं, जिससे कि उनको ये चैप्टर बहुत जल्दी समझ में आ जाता है। ऑल दो ज़्यादातर केसेस में ये चैप्टर बच्चों को नहीं हर साल समझ में आता, क्योंकि क्योंकि क्या होता है वही चीज़ों को बहुत मुश्किल भाषा में कभी कभार सिखाया जाता है, समझ रहे हो आप। और और फिलहाल अभी मैं अगर वन शॉट की बात करूं, हाँ हालांकि ये चैप्टर हमारा बैच में बच्चों सात आठ लेक्चर चलता है, यहाँ हमें उसको वन शॉट में ही ख़त्म करना तो हम उसको रिवाइज के फॉर्म में कर रहे हैं, लेकिन अगर हमें कॉम्प्लेक्स बनाने हो तो ये सारी प्रॉपर्टीज़ वहाँ पे होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहता है, ठीक है जी। तो ये हमारा हुआ कि भैया फिफ्थ प्रॉपर्टी कि ये कॉम्प्लेक्सेस कैसे बहुत ईजीली फॉर्म कर लेते हैं बच्चों, समझ गए है ना। यहाँ तक ये पांच प्रॉपर्टीज में मेरे हिसाब से कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। डन है जी, डन है, हाँ जी। तो यहाँ पे हमने बात कर ली कि ट्रांजिशन एलिमेंट्स जो हैं वो कॉम्प्लेक्सेस क्यों फॉर्म करते हैं। अब हमारे पास बात आती है बच्चों की ट्रांजिशन एलिमेंट्स बहुत अच्छे कैटलिस्ट कैसे हैं, यानी कि सबसे पहले तो आपको याद करना होगा कि एक अच्छा कैटलिस्ट कौन होता है। एक कैटलिस्ट पहली बात तो वो होता है जो रिएक्शन की स्पीड को या तो इंक्रीज कर सकता है या तो डिक्रीज कर सकता है। वैसे हमारा सरफेस केमिस्ट्री में टॉपिक था, सीबीएसई ने इस बार काट दिया सिलेबस से, कि हमारे पास दो प्रकार के क्या होते हैं बच्चों, कैटलिस्ट होते हैं। एक वो जो रिएक्शन की स्पीड को बढ़ाते हैं और एक वो जो रिएक्शन की स्पीड को कम कर देते हैं। अभी फिलहाल हमें इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि रिएक्शन की स्पीड को बढ़ाने वाले कैटलिस्ट हैं या रिएक्शन की स्पीड को कम करने वाले कैटलिस्ट हैं, फ़र्क पड़ता है कि कैटलिस्ट हैं। और कैटलिस्ट कौन होता है, जो रिएक्शन की स्पीड को चेंज करते हैं, पहली बात। दूसरी बात, एक अच्छा कैटलिस्ट कौन है? मान लो ए और बी को रिएक्ट होके मान लेते हैं सी बनाना है और एक्स नाम का उसमें एक कैटलिस्ट है। अब सिंपल सी बात यह है कि ए जो है वो या तो ए एक्स के साथ या फिर ए या फिर बी के साथ एक्स, यानी जो हमारा कैटलिस्ट है एक्स वो या तो ए के साथ या तो बी के साथ या फिर दोनों के साथ एक इंटरमीडिएट कंपाउंड बनाता है। आपने मैकेनिज्म्स में ऑर्गेनिक के पढ़ा होगा कि जो एक्स है वो एक कैटलिस्ट है और वो ए या बी के साथ इंटरमीडिएट बनाता है, जिसकी वजह इसको ऐसा समझो कि मान लो एक्स जो है वो ए के साथ रिएक्ट होके कुछ समय के लिए ए एक्स बनाता है, फिर ये ए एक्स जो है वो बी के पास जाता है और सी बना देता है। अब इसका मतलब ये हुआ कि जो कैटलिस्ट है उसको इंटरमीडिएट्स बनाने होते हैं। इंटरमीडिएट से कहने का मतलब है उसको एक ऐसे कंपाउंड्स बनाने होते हैं जो कुछ समय के लिए बने और वो वीक होने चाहिए, और वीक कंपाउंड बनाने की टेंडेंसी होनी चाहिए कैटलिस्ट के पास। अगर कैटलिस्ट एक वीक कंपाउंड बनाने की ताकत नहीं रखता तो वो एक अच्छा कैटलिस्ट कैसे हो सकता है। मान लो एक्स जो है वो ए के साथ इतने अच्छे तरीके से रिएक्ट हो गया कि अब वो उसको छोड़ ही नहीं रहा, तो फिर अच्छा कैटलिस्ट कैसे हुआ बच्चों, है ना। तो सबसे पहली बात तो इनके पास ताकत होनी चाहिए, टेंडेंसी टू फॉर्म कॉम्प्लेक्सेस की, और यहाँ पे कॉम्प्लेक्सेस से कहने का मतलब है वीक कंपाउंड्स बनाने की। ऑल्दो कॉम्प्लेक्सेस क्या होता है हमने बात कर लिया।
सेकेंड, अब कैटलिस्ट को अलग अलग लोगों के साथ रिएक्ट होना पड़ता है, एक कभी ए के साथ होना है, कभी बी, कभी दोनों, कभी और वैलेंसी वालों के साथ। और इसी कारणवश जो कैटलिस्ट हैं उनकी जो वैलेंसी होती है वो वेरिएबल होनी चाहिए, या कह लो Oxidation State. वैलेंसी तो खैर सही शब्द नहीं होगा, सही शब्द होगा Oxidation State अलग अलग होनी चाहिए। आयरन है प्लस टू भी शो करता है, प्लस थ्री भी शो करता है, मैंगनीज है प्लस फाइव प्लस सेवन। तो अलग अलग Oxidation State अगर होगी तो आप अलग अलग तरीके से अलग अलग लोगों के साथ रिएक्ट हो पाओगे, जिसकी वजह से आप एक अच्छे कैटलिस्ट बन पाओगे। ठीक है जी। तो एक अच्छा कैटलिस्ट कौन? जो वीक कंपाउंड्स बनाए, जो कि इसके पास ताकत है, और जो अच्छे अलग अलग Oxidation State शो करे, जो कि इसके पास ताकत है, इसीलिए ये लोग बहुत अच्छे कैटलिस्ट हैं। ठीक है जी। इसके बाद फॉर्मेशन ऑफ इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स। अब याद करेंगे इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स क्या होते हैं। अगेन 11th क्लास याद कर लो या सॉलिड स्टेट याद कर लो 12th का। इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स का मतलब ऐसे कंपाउंड्स जो किसी सॉलिड के बीच में जाके खाली जगहों पे बैठ जाते हैं। जैसे एक सॉलिड का लैटिस है, अब इस लैटिस के अंदर मान लो किसी एक्स नाम के एटम का ये लैटिस है, अब इसके बीच में अगर वाई नाम का कोई पार्टिकल बैठ जाए तो ऐसे कंपाउंड्स को इंटरस्टिशियल कंपाउंड कहते हैं। अब वॉइड यानी कि इंटरस्टिशियल साइट बहुत ज़्यादा बड़ी होती है तो भी एटम्स नहीं बैठ पाते, और बहुत ज़्यादा छोटी होती है तो भी एटम्स नहीं बैठ पाते। हम सब जानते हैं कि जो एस ब्लॉक के लोग हैं उनका साइज इतना बड़ा है कि उनके वॉइड्स में बहुत ईजीली चीज़ें नहीं बैठ सकती क्योंकि वॉइड्स बहुत बड़े होते हैं। सेम पी ब्लॉक की बात करें, उनका साइज छोटा है तो वहाँ पे भी सफिशिएंट लोग नहीं, लेकिन डी ब्लॉक का साइज ना तो एस ब्लॉक जितना बड़ा है ना ही पी ब्लॉक जितना छोटा है, जिसके कारणवश इनके वॉइड्स सफिशिएंट साइज के हैं कि वो हाइड्रोजन, कार्बन और नाइट्रोजन को अपने अंदर ट्रैप कर सकते हैं। प्लस ये नॉन स्टोइकियोमेट्रिक होते हैं, क्योंकि ऑब्वियसली बात है जब कोई गैप में आके बैठेगा तो कोई स्टोइकियोमेट्री फॉलो नहीं करेगा। They are basically non stoichiometric, कोई इनका पर्टिकुलर फॉर्मूला नहीं होता। एंड ये केमिकली इनर्ट भी होते हैं, क्योंकि भैया ऐसा थोड़ी है कि यहाँ पे हाइड्रोजन जो है वो रिएक्ट हो गया है, नहीं, बेसिकली वो रिएक्ट नहीं हुआ है, बस उसके वॉइड में आके बैठ गया। और डी ब्लॉक के लोग काफ़ी अच्छे इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स बनाते हैं क्योंकि इनके साइज, जो वॉइड का साइज है, इंटरस्टिशियल साइज साइट्स का साइज है, वो बहुत अप्रोप्रिएट है टू फॉर्म कॉम्प्लेक्सेस। डन। इसके बाद मैंने आपको बताया था अभी पीछे Alloy Formation, जब मैं आपको पढ़ा रहा था कि क्या कॉन्सिक्वेंसेज होते हैं कि भैया इनका जो साइज है वो बराबर हो जाता है, तो उनके कुछ नुकसान भी थे कि इनको सेपरेट करना आसान नहीं है, लेकिन इनके फायदे भी हैं। तो Alloy Formation में हम ऐसा कह सकते हैं कि डी ब्लॉक एलिमेंट्स फॉर्म क्या बच्चों, alloys because of same size approximately, क्योंकि बच्चों एलॉयज बनाने के लिए जो कंडीशंस चाहिए होती हैं उनमें पहली कंडीशन तो ये है कि भैया केमिकल प्रॉपर्टीज सिमिलर होनी चाहिए, क्योंकि इससे क्या होता है भाई, अगेन मैं बात कर रहा हूं ऐसे एलॉयज जो आप चाहते हो केमिकली भी सिमिलर सा बिहेवियर शो करें, तो केमिकल प्रॉपर्टीज में सिमिलैरिटी है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात, जो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है वो ये है कि जो साइज रेंज है वो अप्रॉक्सीमेटली इक्वल होनी चाहिए। ऐसा कहीं किताबें भी कहती हैं कि पाँच से लेके पंद्रह परसेंट का इनमें साइज गैप होना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। इतना हो सकता है, इससे ज़्यादा अगर हुआ तो एटम्स का साइज बहुत ज़्यादा वेरी कर जाएगा, जिसकी वजह से लैटिस अनस्टेबल हो जाएगा, तो एलॉयज नहीं बन पाएंगे। सबको पता ही होगा एलॉयज तो क्या होते हैं, होमोजीनियस मिक्सचर। मेटल्स को मेटल्स के अंदर पिघला के डाल दो, एलॉय बन जाते हैं। गोल्ड के अंदर कॉपर डाल देते हैं हम लोग, है ना, ऐसे करके एलॉय बन जाते हैं। तो एलॉय बनाने के लिए एटम्स का साइज अप्रॉक्सीमेटली एक दूसरे के रेंज में होना चाहिए, और एटम का साइज अगर रेंज में होगा तो एलॉय अच्छे बनेंगे। और डी ब्लॉक के लोग बहुत अच्छे एलॉयज इसलिए बनाते हैं क्योंकि इन सब का साइज लगभग लगभग बराबर रहता है। चलिए इसके बाद बात आती है Ionization Enthalpy. यार आप देखो, हम सब जानते हैं कि लेफ्ट टू राइट जाने पे Ionization Enthalpy कम होती है, क्योंकि साइज सॉरी बढ़ती है, क्योंकि साइज छोटा होता रहता है। लेफ्ट टू राइट जाएंगे साइज जो है छोटा होता रहेगा, आयनाइजेशन एनर्जी बढ़ती रहेगी। ऊपर से नीचे आएंगे साइज बढ़ेगा, आयनाइजेशन एनर्जी कम होती रहेगी, ये हम सब जानते हैं। डन है। अब सवाल यहाँ पे उठता है कि इनमें आयनाइजेशन एनर्जी के साथ क्या होता है डी ब्लॉक में। अब प्रॉब्लम क्या है, देखो ये लोग डी थ्री कॉन्फ़िगरेशन में भी स्टेबल है। कोऑर्डिनेट कंपाउंड्स में आपने पढ़ा होगा, नहीं तो जब मैं वन शॉट डालूंगा उसका तो हम पढ़ाएंगे कि जो डी ऑर्बिटल होता है उसके दो हिस्से हो जाते हैं, टी टू जी और ई जी। अब टी टू जी में तीन इलेक्ट्रॉन और ई जी में जब दो इलेक्ट्रॉन आते हैं तो भी वो स्टेबल है, यानी पांच में तो वो स्टेबल है, आपको पता है वो हाफ फिल्ड हो जाता है। लेकिन डी ऑर्बिटल जो है वो डी थ्री में भी स्टेबल है, और आपको तो बल्कि ये पता चलेगा या पता होगा शायद कि डी थ्री डी फाइव से भी ज्यादा स्टेबल होता है। अब डी ब्लॉक के लोग, वैसे ज़्यादातर लोग फुली फिल्ड या हाफ फिल्ड में स्टेबल होते हैं, लेकिन डी जो है वो डी थ्री में भी स्टेबल है, जो ना कि फुली फिल्ड है ना ही हाफ फिल्ड है, क्योंकि उसके फील्ड एक्चुअली दो में टूट गए, तो वो डी थ्री में भी स्टेबल है, डी फाइव में भी स्टेबल है और डी टेन में भी स्टेबल है। अब अगर वो डी थ्री में भी स्टेबल है, डी फाइव में भी स्टेबल है, डी टेन में भी स्टेबल है, सब में स्टेबल है। तो इसका अल्टीमेटली मतलब ये है कि भाई अगर मान लो वो डी वन में खड़ा हुआ है तो वो डी थ्री में जाना चाहेगा, डी फोर में खड़ा है तो उसके पास डी थ्री में जाने का भी ऑप्शन है और डी फाइव में भी जाने का ऑप्शन है। यानी वो अलग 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 ऑक्सीडेशन स्टेट्स में स्टेबल होने की वजह से वो अलग अलग एनर्जी लेता या देता है इलेक्ट्रॉन लेने या देने के लिए, जिसकी वजह से आयनाइजेशन एनर्जी में कोई पर्टिकुलर ट्रेंड नहीं है। कह रहे हैं वैसे तो लेफ्ट टू राइट जाने पे आयनाइजेशन एनर्जी बढ़ती है, but there is no there is no regular या कह लो there is irregular variation in the ionization enthalpy. आपको Ionization Enthalpy में कोई भी ऐसा कुछ पर्टिकुलर कोई भी पर्टिकुलर ट्रेंड जो है वो आपको नहीं मिलने वाला है Ionization Enthalpy में। डन, ठीक है जी। अब यहां से जो सवाल शुरू होते हैं वो हमारे एग्जाम में काफ़ी आपको ताकतवर तरीके से, इंपॉर्टेंट तरीके से मिलेंगे। जब मैं केमिस्ट्री के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बना रहा था तो मैंने बताया था कि ये टॉपिक्स काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। तो which is the stronger reducing agent, chromium plus two और आयरन प्लस टू, इनमें कौन स्ट्रॉन्गर रिड्यूसिंग एजेंट है, क्रोमियम प्लस टू या आयरन प्लस टू है? आओ जी बात कर ले। क्रोमियम प्लस टू में जब आता है, पहली बात तो क्रोमियम का एटॉमिक नंबर कितना है, ट्वेंटी फोर। तो ट्वेंटी फोर के हिसाब से इसकी कॉन्फ़िगरेशन होती है one s two, two s two, two p six, three s two, three p six, four s two और थ्री डी फोर। लेकिन प्लस टू का मतलब है इसने दो इलेक्ट्रॉन दे दिए, तो ये हो गया फोर एस जीरो और थ्री डी फोर। इसका मतलब chromium plus two three d four में बैठा हुआ है। वहीं पे अगर मैं आयरन प्लस टू की बात करूं जो कि छब्बीस पे होता है, तो वन एस टू फलान ढिमकाना four s two three d six है। और अगर ये प्लस टू फॉर्म में बैठा हुआ है तो इसके पास दो इलेक्ट्रॉन कम हो गए, तो एज अ रिजल्ट यहाँ पे जीरो हो गए और थ्री डी सिक्स हो गया। अब आप मुझे बताओ, अगर किसी को रिड्यूसिंग एजेंट होना है तो उसको अपने आप की ऑक्सीडेशन करानी होगी, उसको अपने आप की ऑक्सीडेशन करानी होगी। अब अगर क्रोमियम प्लस टू से प्लस थ्री चला जाएगा तो वो डी फोर से डी थ्री कॉन्फ़िगरेशन ले लेगा क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन निकल गया। वहीं पे आयरन अगर प्लस टू से प्लस थ्री जाएगा तो वो डी सिक्स से डी फाइव कॉन्फ़िगरेशन ले लेगा। और ज़्यादा स्टेबल कौन सी है, डी थ्री ज़्यादा स्टेबल है as compare to D five. अभी बात की। और अगर ऐसा, अच्छा अगर आपको ये नहीं पता है कि डी थ्री ज़्यादा स्टेबल क्यों है तो कोऑर्डिनेट में समझ में आएगा, और अगर पता है तो अच्छी बात है कि डी थ्री वाला ज़्यादा स्टेबल है as compare to D five, और एज अ रिजल्ट क्रोमियम अपने आप को जब प्लस थ्री में कन्वर्ट करता है यानी ऑक्सीडाइज करता है तो वो डी थ्री में जा रहा है, लेकिन आयरन डी फाइव में जा रहा है, तो ज़्यादा स्टेबल डी थ्री है अगर, तो एज अ रिजल्ट ये अपने आप को ईजिली ऑक्सीडाइज कर देगा और ये रिड्यूसिंग एजेंट का काम करने वाला है। डन है जी। चलिए अ, अगला सवाल है, why is the highest oxidation state of metal. यहाँ पे कौन से मेटल की बात हो रही है? डी ब्लॉक की बात हो रही है। कह रहे हैं डी ब्लॉक के मेटल अपनी मैक्सिमम Oxidation State, अपनी मैक्सिमम Oxidation State ऑक्साइड्स या फ्लोराइड्स की फॉर्म में ही क्यों शो करते हैं? क्योंकि आपको पता होगा ऑक्सीजन और फ्लोरीन ये हमारे केमिस्ट्री के मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव सब्सटेंसेस में से एक हैं। ये हमारे केमिस्ट्री के मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव सब्सटेंसेस में से एक हैं। इतने ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव हैं कि ये मेटल से मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स अपनी तरफ शिफ्ट करा सकते हैं और एज अ रिजल्ट ये अल, ये डी ब्लॉक के लोगों से मैक्सिमम Oxidation State शो करा सकते हैं। जैसे मैंगनीज है प्लस सेवन जो कि इसकी मैक्सिमम है, कब शो करता है ये? जब ये बैठा होता है M N O four minus में। ऐसे ही क्रोमियम आ, अपनी प्लस सिक्स मैक्सिमम कब शो करता है? जब बैठा होता है ये C R two O seven minus two यानी कि ऑक्सीजन के साथ। ऐसे फ्लोरीन के भी कंपाउंड है, यानी ये वाले लोग डी ब्लॉक के लोग अपने मैक्सिमम Oxidation State दुनिया के मैक्सिमम इलेक्ट्रोनेगेटिव सब्सटेंस के साथ शो करेंगे ना, जो कि फ्लोरीन और ऑक्सीजन है। डन। अगला सवाल, क्रोमियम प्लस टू एक रिड्यूसिंग एजेंट है, वेर एज मैंगनीज प्लस थ्री एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, हालांकि दोनों डी फोर में। अब यहाँ पे खेल बदल गया, देखो कह रहे हैं क्रोमियम जो कि प्लस टू में है वो भी कॉन्फ़िगरेशन डी फोर के लेके बैठा है, और मैंगनीज जो कि प्लस थ्री में वो भी अपनी कॉन्फ़िगरेशन डी फोर लेके बैठा है। लेकिन वो कह रहे हैं क्रोमियम जो है वो रिड्यूसिंग एजेंट है, मतलब अपनी ऑक्सीडेशन करेगा और अपनी ऑक्सीडेशन करेगा तो डी थ्री में आ जाएगा। लेकिन मैंगनीज जो है वो एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, यानी अपनी रिडक्शन करेगा, इलेक्ट्रॉन ले लेगा और प्लस टू में आके डी फाइव बना लेगा। अब आपके मन में सवाल आएगा, अगर डी थ्री कॉन्फ़िगरेशन ज़्यादा स्टेबल थी तो मैंगनीज ने फिर डी थ्री क्यों नहीं करी, वो क्यों नहीं अपने आप को ऑक्सीडाइज किया उसने, उसने क्यों अपने आप को रिड्यूस करके डी फाइव में आ गया? तो आंसर है बच्चों, सिर्फ डी थ्री कॉन्फ़िगरेशन पे थोड़ी ना फोकस करना है। पिछली बार तो दोनों पे चार्ज आयरन और क्रोमियम पे प्लस टू था, इस बार देखो अगर मैंगनीज अपनी फर्दर प्लस थ्री फॉर्म से ऑक्सीडेशन करके प्लस फोर में जाता और डी थ्री कॉन्फ़िगरेशन ले लेता, प्लस थ्री से अगर वो किस में चला जाता बच्चों, प्लस फोर में, और कौन सी कॉन्फ़िगरेशन ले भी लेता डी थ्री, तो डी थ्री कॉन्फ़िगरेशन वाइज तो वो स्टेबल हो जाता, बट यार सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होती, उसके ऊपर चार्ज देखो कितना है, प्लस थ्री पहले से ही है, अगर वो प्लस फोर ले आएगा तो अकॉर्डिंग टू फजान्स रूल कह लो या कह लो जैसे जैसे हम इलेक्ट्रॉन देते हैं साइज छोटा होता रहता है और आयनाइजेशन एनर्जी बढ़ती रहती है, ऐसा फैक्टर कह लो या फजान्स रूल कह लो, किसी भी तरीके से कह लो, अल्टीमेटली डी फोर से डी थ्री जाना उसके लिए थोड़ा सा मुश्किल है, ड्यू टू पहले से ही चार्ज उसके ऊपर प्लस थ्री है, due to which ionization energy बहुत बढ़ गई है, साइज बहुत छोटा हो गया है, इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज बहुत बढ़ चुका है। इसीलिए वो कहता है यार मुझे स्टेबल होने से मतलब है ना, तो मैं डी थ्री तो नहीं जा सकता, लेकिन डी फाइव जो कि हालांकि इससे कम है लेकिन है तो स्टेबल ना, और एज अ रिजल्ट ये अपनी क्या कर लेता है, रिडक्शन, और काम करता है एज ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। डन है। इसके बाद एक सवाल आ रहा है हमारे पास, एक्चुअली पॉइंट आ रहा है Oxidation State, और मैंने आपको जैसे आयनाइजेशन एनर्जी में बता दिया इनकी कोई फिक्स्ड आयनाइजेशन एनर्जी का पैटर्न नहीं है, बिल्कुल ऐसे इनका कोई फिक्स्ड Oxidation State का भी पैटर्न नहीं है। फिलहाल क्वेश्चन आ रहा है कि Oxidation State कहां तक स्टेबिलिटी को एक्सप्लेन करती है, तो बहुत हद तक। और फिर वो कह रहे हैं एग्जाम्पल दो, तो एग्जाम्पल दे रखे हैं हमने यहाँ, जैसे यहाँ पे ले लो कि यहाँ पे इसकी Oxidation State डी फोर है, इसकी भी क्या है डी फोर है, लेकिन ये डी थ्री में जाके ज्यादा स्टेबल और डी फाइव में, ये वाला एग्जाम्पल दे दो। या फिर ये वाला एग्जाम्पल दे दो कि क्रोमियम जो कि प्लस टू में है वो रेडिली अपने आप को प्लस थ्री में कन्वर्ट करता है क्योंकि उसको डी थ्री में जाना है। वहीं पे आयरन प्लस टू से प्लस थ्री जाएगा तो डी फाइव में जाएगा, जो कि अनस्टेबल तो नहीं है लेकिन ज्यादा स्टेबल भी नहीं है as compare to D three. तो इसलिए इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बहुत हद तक स्टेबिलिटी को एक्सप्लेन करती है। इस क्वेश्चन का आंसर पीछे से एग्जांपल उठा के हम दे सकते हैं। लेकिन यहाँ पे एक सवाल आ रहा है, एक्चुअली इस सवाल से पहले यहाँ पे एक सवाल था, वो हम पहले करते हैं। कहाँ गया ये वाला, ये वाला सवाल पहले करता है क्योंकि Oxidation State से लेना देना है इसका। क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है कि जो नॉन ट्रांजिशन एलिमेंट्स होते हैं, थोड़ा सा पी ब्लॉक में जाएंगे टर्म वन में, जैसे कि ग्रुप 17, उनकी आपको याद होगा ऑक्सीडेशन स्टेट्स क्या क्या शो होती थी, जैसे कि plus one, plus three, plus five, plus seven. Eighteen group याद करो, plus two, plus four, plus six याद हो। लेकिन जो डी ब्लॉक के लोग हैं ये ऐसे एक एक छोड़ के, इसका कारण शायद याद हो, एक एक इलेक्ट्रॉन इनके पास पहले से अनपेड होता था, एक ही एक्साइट करते थे जिसकी वजह से तीन हो जाया करते थे, फिर एक और करेंगे तो पांच हो जाया करते थे। यहाँ पे कोई इलेक्ट्रॉन अनपेड नहीं था, एक इलेक्ट्रॉन कुदाया तो दो इलेक्ट्रॉन अनपेड हो गए, दो कुदाए तो चार हो गए, तो इसलिए एक एक छोड़ के ये Oxidation State शो करते थे। लेकिन डी ब्लॉक में क्या कारण है, पहली बात तो उनके पास पहले से ही large number of electrons unpaired है, दूसरी बात ये D three, D five, D ten में स्टेबल है, इसमें एस से भी इलेक्ट्रॉन निकाल सकते हैं और डी से भी। तो ये तीन कारण हो गए। पहला कारण अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन इनके पास पहले से ही ज्यादा है। दूसरा कारण इलेक्ट्रॉन आप एन से भी निकाल सकते हो और डी से भी निकाल सकते हो। तीसरा कारण डी थ्री, डी फाइव और डी टेन ये स्टेबल है। इन तीन कारणों की वजह से इनमें कोई अगेन ऐसा नहीं है कि ये ऑड नंबर या इवन नंबर में। अब मैंगनीज है प्लस टू भी शो करता है, प्लस थ्री भी शो करता है, क्रोमियम है plus two plus three, iron है plus two plus three, manganese plus two plus three plus five plus six plus seven. तो ये ये ऐसा नहीं है कि छोड़ के ही Oxidation State शो करेंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। चलिए पीछे आते हैं वापस।
और सवाल आ रहा है हमारे पास कि मैंग जो ई नॉट वैल्यू है कॉपर की वो पॉजिटिव क्यों है। अब यहाँ पे देखो बच्चों, कॉपर का एटॉमिक नंबर क्या होता है 29, उस हिसाब से कॉन्फ़िगरेशन हो गई four S one three D ten. याद करो ये एक इलेक्ट्रॉन कुदा देता है, प्लस वन में आएगा तो क्या हो जाएगी, एस से एक इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा, four S zero three D ten. अब आप मुझे बताओ प्लस वन में स्टेबल है कि नहीं है? आंसर है, क्योंकि डी टेन हो गया यार। लेकिन फिर भी कॉपर के ज़्यादातर कंपाउंड्स आपको प्लस टू फॉर्म में मिलेंगे। क्यों? क्योंकि जब ये प्लस वन में होता है इसके पास कोई भी इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड नहीं रह जाता। और हमने 11th क्लास में सीखा है कि अगर हमारे पास कोई भी इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड नहीं होगा तो हाइड्रेशन एंथैल्पी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, पानी में घोलना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो ऐसा कह सकते हैं कि इसकी हाइड्रेशन एंथैल्पी बहुत ज़्यादा हाई होती है, और इस यानी हाइड्रेशन एंथैल्पी हाई होने की वजह से दोनों बातें एक्सप्लेन हो रही हैं कि कॉपर अब प्लस वन में भी एग्जिस्ट नहीं करता, वो प्लस टू में आ जाता है। प्लस टू में आने से क्या होता है, इसके पास एक इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड हो जाता है और इसी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन के इस्तेमाल से पानी में डिजोल्व हो पाता है। तो अगर क्वेश्चन आए कि बताओ कॉपर प्लस टू स्टेट में क्यों है, ऑल दो प्लस वन में वो डी फुली फिल्ड है तो भी हाई हाइड्रेशन एंथैल्पी। और लिखा है इसकी ई नॉट वैल्यू ज़्यादा क्यों होती है, इसको इसको क्यों रिड्यूस करना आ, आसान है या ऑक्सीडाइज करना मुश्किल है, तो अगेन आंसर हाइड्रेशन एंथैल्पी बहुत हाई है। दोनों का आंसर सेम है। अगला सवाल हम कहीं ना कहीं डिस्कस कर चुके हैं, ई नॉट वैल्यू मैंगनीज की पॉजिटिव है, यानी पॉजिटिव मतलब याद करेंगे इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, ये जाना चाह रहा है इनमें, लेकिन क्रोमियम प्लस थ्री से प्लस टू में नहीं जाना चाह रहा और आयरन भी प्लस थ्री से प्लस टू में नहीं जाना चाह रहा। अगेन बहुत सिंपल है, क्रोमियम प्लस थ्री में डी थ्री कॉन्फ़िगरेशन लेके बैठा है, अगर वो प्लस टू में चला गया तो वो तो डी फोर हो जाएगा, तो वो क्यों जाएगा, पागल है क्या। अब आप देखो आयरन प्लस थ्री में डी फाइव कॉन्फ़िगरेशन लेके बैठा है, प्लस टू में आया तो डी सिक्स में आ जाएगा, क्यों आएगा, पागल है। लेकिन मैंगनीज प्लस टू में जब होता है, प्लस टू में जब होता है तो four S zero three D five होता है, और प्लस थ्री में जब वो होता है तो four S one three D five होता है। तो इसका ये वाला इलेक्ट्रॉन जो है वो इसको अनस्टेबल कर रहा है। एज अ रिजल्ट ये चाहे तो वापस से अपना एक इलेक्ट्रॉन लेके अपने आप को क्या बना सकता है, ये four S zero three D, अच्छा मैग्नीज प्लस थ्री है, सॉरी मैग्नीज प्लस थ्री में तो ये हो जाएगा four S zero three D four, sorry three D four. तो एक इलेक्ट्रॉन लेके अपने आप को एक इसमें कन्वर्ट कर लेगा थ्री डी फाइव, जो कि पीछे हमने डिस्कस किया था। तो यानी मैग्नीज प्लस थ्री से प्लस टू जाना चाह रहा है क्योंकि ये डी फोर से डी फाइव में जाएगा, लेकिन क्रोमियम जो कि डी थ्री में स्टेबल था बात की, वो डी फोर में क्यों जाएगा और ऐसे आयरन भी क्यों जाएगा। तो एज अ रिजल्ट इसकी ई नॉट वैल्यू पॉजिटिव हो जाती है, यानी जाना चाहता है और ये दोनों नहीं जाना चाहते हैं। डन है। चलिए ये क्वेश्चन हम क्लास में कर चुके हैं। देखा जाए तो स्कैंडियम एक ट्रू ट्रांजिशन एलिमेंट है क्योंकि ये थ्री डी फोर एस two three D one है, इसके पास एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है। वेर एज जिंक जो है वो है four s two three d ten, इसके पास कोई भी इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड नहीं है, तो इसलिए ये, और इसका डी पूरा भरा भी हुआ है, इसका मतलब है ये ट्रू ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं है। ठीक है जी। हम्म ये भी क्वेश्चन में डिस्कस कर लिया। इनकी Ionization Enthalpy नॉन यूनिफॉर्म क्यों है? क्योंकि ये D three, D five, D ten में स्टेबल है, कोई फिक्स्ड गोल नहीं है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अचीव करने का। इसके बाद अगला सवाल, मैग्नेटिक मोमेंट निकालना है एक इंसान का, लेट से ए है वो, जिसका एटॉमिक नंबर है ट्वेंटी फाइव, हमें उसके प्लस टू फॉर्म का निकालना है। तो one s two, two s two, two p six, three s two, three p six, four s zero, three d five हो जाएगा अगर प्लस टू फॉर्म में जाए तो। अब डी में इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन हैं? पांच, और पांचों के पांचों अनपेयर्ड, एक दो तीन चार पाँच। अब पांच इलेक्ट्रॉन अगर अनपेयर्ड हैं तो इसका मैग्नेटिक मोमेंट कैसे निकालेंगे? फॉर्मूला होता है एन ब्रैकेट में एन प्लस टू बच्चों, तो यहाँ पे हमारे पास क्या आ जाएगा फाइव और यहाँ आ जाएगा सेवन, तो आंसर आ जाएगा root thirty five Bohr magneton. तो ये हमारे पास आंसर आ जाएगा। डन है। चलिए Oxidation State की बात कर ली, और ये हमारे पास आखिरी सवाल आ रहा है कि स्कैंडियम प्लस थ्री जो है और क्रोमियम प्लस थ्री में कौन पैरामैग्नेटिक है और कौन डाया। स्कैंडियम प्लस थ्री का मतलब इसकी कॉन्फ़िगरेशन क्या होती है स्कैंडियम की, four s two three d one, plus three का मतलब है ये भी चला गया ये भी चला गया, कोई इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड नहीं, तो स्कैंडियम प्लस थ्री तो डायामैग्नेटिक हो गया। और हम सब जानते हैं आज ही बात की क्रोमियम प्लस थ्री में तीन इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड हैं, तो ये पैरामैग्नेटिक हो गया, है ना। वेरेनियम और मैग्नी मैग्नीज में किसके ज़्यादा नंबर ऑफ ऑक्सीडेशन स्टेट्स हैं? ऑब्वियस सी बात है मैग्नीज के, मैग्नीज तो ऑक्सीडेशन स्टेट्स का राजा है, इसके पास पांच इलेक्ट्रॉन अनपेयर्ड होने की वजह से ये डी थ्री डी फाइव दोनों कॉन्फ़िगरेशन में जाना चाहता है, इवन डी जीरो में भी, और एज अ रिजल्ट ये maximum number of oxidation states show करता है। तो चैप्टर बहुत छोटा है क्योंकि इसमें से जो के एम एन ओ फोर और K two C R two O seven या एफ ब्लॉक वाला हिस्सा काट दिया गया है, बाकी बचा हुआ सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड, कोई केमिकल रिएक्शन फिलहाल इस चैप्टर में आपको याद नहीं करनी है। तो आप कह सकते हो प्योर फिजिकल केमिस्ट्री का चैप्टर बन गया। पहले इसमें काफ़ी रिएक्शन थी K M N O four, K two C R two O seven के ऊपर, अब नहीं। तो अब इसके ऊपर वन वन मार्क के तीन नंबर के क्वेश्चन में आने के पूरे पूरे चांसेस हैं। कैसे क्वेश्चन आएंगे हम धमाकेदार क्वेश्चन में करेंगे, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा करना, लेकिन मेन मेन ऐसे आते हैं कि जो भी हमने क्लास में किए, या पता हो ये कलर क्यों है, या पता हो ये कैटलिस्ट क्यों बनाते हैं, ऐसे मिलते जुलते क्वेश्चन। ठीक है जी, तो मिलते हैं अगले लेक्चर में जहाँ पे हम लोग वन शॉट करेंगे बच्चों कोऑर्डिनेट कंपाउंड का। थोड़ा सा बड़ा रहेगा वो क्योंकि टॉपिक्स हैं, लेकिन आप ध्यान दें वन शॉट है यार, बैच में इतना ही चैप्टर हमारा कम से कम सात आठ लेक्चर में निपटता है, ये तो वन शॉट में बात की है। ठीक है जी, तो मिलते हैं, थैंक यू सो मच, पढ़ते रहिए, पेपर बहुत नज़दीक आ रहे हैं, शुक्रिया।